संसद का नया भवन देश को समर्पित हो चुका है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के अलावा गणमान्य सभी सांसद हैं वो भी मौजूद थे। ऐसे ही एक सांसद झारखंड चतरा के सांसद हैं Sunil Kumar Singh जी, वो हमारे साथ हैं, प्रिविलेज कमेटी के चेयरमैन भी हैं। सुनील जी, Sansad TV में बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप भी इस ऐतिहासिक क्षण के साक्षी बने, क्या मन के भाव आ रहे हैं नए संसद भवन में जब आप बैठे?
नहीं, निश्चित रूप से हम सब इस ऐतिहासिक पल के साक्षी हैं, क्योंकि आज हम सबों ने इतिहास अपने समक्ष बनते देखा है। और सबसे पहले तो ये हम कह सकते हैं कि स्वतंत्र भारत की भावना की अभिव्यक्ति है नई संसद भवन, जो माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी कहा, क्योंकि आ, हम किसी भी पुराने प्रतीक को नकारते नहीं हैं, लेकिन आ, ये जो नया संसद भवन बना है ये सचमुच भारत, मतलब स्वतंत्र भारत की आत्मा को प्रतिबिंबित करता है। और यह आने वाले समय में जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने स्वप्न देखा है नए भारत का, विकसित भारत का, तो आज वो टाइमलाइन भी तय किया कि आने वाले 25 साल में यानी दो हज़ार सैंतालीस में जो सुपर पावर एक विकसित भारत जो विश्व के क्षैतिज पर जिसका उदय होगा, उसका ये प्रतीक है और वो संकल्प को सिद्धि तक पहुंचाने का काम करेगा। और एक और अच्छी बात हम कह सकते हैं कि ये भवन जहां इसमें आधुनिकता है, नए टेक्नोलॉजी का उपयोग है, वहीं इसमें हमारे प्राचीन विरासत और संस्कृति की भी झलक है। खास करके जो सेंगोल को स्थापित किया गया है वो हमारी न्यायप्रियता, निष्पक्षता और नैतिकतापूर्ण आचरण करने के जो हमारे मापदंड रहे हैं, विरासत रही है प्राचीन काल से, वो उसकी ओर संकेत करेगा। यानी शासन जो है, हमने जो धर्म की व्याख्या की है वो धर्म पूजा पद्धति नहीं होता था। वो हमने कहा है कि राजधर्म, पिता का धर्म, पुत्र का धर्म, तो वो धर्म दंड कोई संप्रदाय या पूजा पद्धति को रिप्रेजेंट नहीं करता है, बल्कि एक शासक या शासन कैसे चलना चाहिए, प्रजातंत्र हो या कोई भी तंत्र हो। और प्रजातंत्र तो भारत की ही then है, मतलब मदर ऑफ डेमोक्रेसी भारत को कहा जाता है। तो ये शासन करने वाले के सामने सेंगोल हमेशा ये एक चित्र स्थापित करेगा, न्यायप्रिय, निष्पक्षता और नैतिकता, इसके आचरण पर भी सरकार चलानी है, देश चलाना है। और निश्चित रूप से जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने स्वप्न देखा है एक तो स्वप्न आज वो मूर्त रूप हुआ नए सांसद भवन का, दूसरा दो हज़ार सैंतालीस में निश्चित रूप से हमारी पीढ़ियां जो आने वाली हैं 25 साल और उसके बाद भी, तो वो विकसित भारत को देखेंगी। तो हम ये कह सकते हैं कि वर्तमान सरकार सिर्फ आज का नहीं सोच रही है, हम आने वाले भारत के भविष्य को भी गढ़ने में माननीय मोदी जी के नेतृत्व में लगे हैं।
आपको टारगेट भी दे दिया प्रधानमंत्री ने कि जो ज़रूरतमंद हैं, जो गरीब हैं, खासकर अगर झारखंड की बात करूं सुनील जी मैं, तो आप इसको चुनौती मानते हैं, ये कठिन है या संभव है?
ये कहीं से चुनौती नहीं है, ये संकल्प है प्रधानमंत्री जी का और हम लोगों ने संकल्प को सिद्धि के रूप में परिणत किया है। आपने भी देखा होगा कि 2014 के पूर्ण की स्थिति, पूर्व जो स्थिति थी और आज की स्थिति, चाहे वो झारखंड का ही क्षेत्र हो, बहुत बदलाव आया है। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि हमको लगातार काम करना होगा और दो हज़ार सैंतालीस का टाइमलाइन हर हालत में भारत को सुपर पावर बनाना है और इसके लिए मुझे लगता है कि हम में से कोई भी आदमी आ, इसमें पीछे नहीं रहेगा। जो हम लोग कहते हैं कि no stone should be unturned, तो इस रूप से हम काम करेंगे और निश्चित रूप से भारत को सुपर पावर बनाने के लिए आवश्यक है कि भारत का गांव, भारत के लोग, भारत के जो क्षेत्र अभी कहीं ना कहीं विकास में पीछे थे, ये जब तक आगे नहीं बढ़ेंगे तो दो सौ सैंतालीस का स्वप्न, दो हज़ार सैंतालीस का स्वप्न पूरा नहीं होगा। और हम सब मिलकर दो हज़ार सैंतालीस के इस स्वप्न को साकार करने के लिए अपनी अपनी भूमिका का निर्वहन करेंगे।
तो Sunil Kumar Singh ji कह रहे हैं कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को विकसित राष्ट्र बनाएंगे और इसके साथ ही सुपर पावर भी भारत बनेगा, ऐसी आशा और उम्मीद उन्होंने जताई है और इसमें सभी सांसद जो हैं उसमें पुरजोर तरीके से लगेंगे, ऐसा भी आश्वासन उन्होंने दिया है। पवन कुमार शर्मा, Sansad TV.